मॉन्स्टर के एपिसोड 47 की शुरुआत में हम आना को देखते हैं, जो कि बहुत तेज़ी से चल रही थी। उसे जो भी ग्रीट कर रहा था, एक अंकल, एक आंटी, वो उसे जवाब नहीं देती है और सीधा आगे निकल जाती है। तभी हम यहाँ पे डेटर को देखते हैं और वो आना को कहता है कि नीना, मैंने हर जगह देख लिया, लेकिन यहाँ पे कोई भी रेस्टोरेंट ओपन नहीं है। अब गाइस हम लोगों को पता है कि डेटर के साथ में आना नहीं, बल्कि नीना है, यानी कि जो असली नीना लिबर्ट है, वो थी और अब तक जो घूम रहा था वो तो योहान था। तो यहाँ पे नीना डेटर को बताती है कि न जाने कैसे, लेकिन यहाँ के सारे लोग मुझे जानते हैं। जिसके बाद में सीन यहाँ तेनमा और ग्रिमर के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। ये दोनों ही सुख से मिलने के लिए हॉस्पिटल आए थे, लेकिन इन लोगों को तब बहुत ज़्यादा शौक लगता है जब यहाँ पे एक भी पुलिस ऑफिसर नहीं था, क्योंकि ऑलरेडी सुख के ऊपर कई सारे चार्जेस लगे हुए थे कि उसने कई सारे लोगों को मार दिया है, तो यहाँ पे पुलिस ऑफिसर्स होने चाहिए। इसी के कारण ये दोनों अंदर जाते हैं और वहाँ पे रिसेप्शनिस्ट से पूछते हैं कि यहाँ पे जो एक बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ था, जहाँ पे छह लोग भी मरे थे, साथ ही में एक सुख नाम का आदमी भी एडमिट था, कि आप उसके बारे में डिटेल्स बता सकती है। लेकिन नर्स यहाँ पे साफ़ मना कर देती है कि जो भी छह लोग एडमिटेड थे वो लोग तो यहाँ से शिफ्ट कर दिए गए, लेकिन उनमें से किसी का भी नाम सुख नहीं था। इसका मतलब है कि सुख को आखिर कहीं कोई ले गया है। ग्रिमर और तेनमा जब दोनों हॉस्पिटल से बाहर आते हैं तो तेनमा का पूछना था कि आखिर उस टेप और उस पेपर्स के अंदर क्या है और उन्हें कौन लोग पाना चाहते हैं। जहाँ पे ग्रिमर उसे इन्फॉर्म करता है कि अच्छी तरीके से मुझे नहीं पता, लेकिन कुछ सीक्रेट पुलिस वाले ऑफिसर्स हैं, ज़रूर वो इसे पाना चाहते हैं। तेनमा का पूछना था कि आखिर उस टेप के अंदर क्या है, क्या तुमने कभी सुना है और वो टेप इस वक्त कहाँ पर है? तो ग्रिमर मना कर देता है कि नहीं, अभी के लिए तो वो मेरे पास में नहीं है और बिल्कुल सेफ़ जगह पे है। तेनमा को लगता है कि शायद यही वजह थी कि सुख के ऊपर अटैक हुआ उस टेप को लेने के चक्कर में। ग्रिमर बताता है कि उस टेप के अंदर ऐसा डेटा है जो कि एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड था। ग्रिमर ने भी उस टेप को अच्छी तरीके से सुना था, तो बताता है कि उस टेप के अंदर एक बच्चे की रिकॉर्डिंग है, जैसे कि उससे इन्वेस्टिगेशन किया जा रहा हो। उसे ड्रग्स दी की सारी चीजें बुलवाई गई थी। उस बच्चे का नाम पूछने पे वो बच्चा अपना नाम योहान बताता है। तभी ये दोनों जब बात कर रहे थे तो इनके सामने एक आदमी आ जाता है जो कि इन दोनों को अपने साथ चलने के लिए कहता है। ग्रिमर को समझ में आ गया था कि जो बंदा इन दोनों को लेने के लिए आया है उसी के पास में सुख होगा, इसी के कारण वो पहले सुख के बारे में कहता है, लेकिन ये बंदा इन दोनों को अपने साथ चलने के लिए कहता है। अब ये दोनों ही गाड़ी में बैठ जाते हैं। ये दोनों ही एक जगह पे उतरते हैं जो कि एक तरीके का रेस्टोरेंट था। यहाँ पे एक आदमी पहले से इन दोनों का वेट कर रहा था। गाइस, इस आदमी की पिक्चर हमने लास्ट एपिसोड में भी देखी थी, जब सुख को पिक्चर्स दिखाई गई थी और पूछा गया था कि तुम इस आदमी को जानते हो या नहीं जानते हो। यह आदमी वही था। यह आदमी एक सीक्रेट पुलिस ऑफिसर था। इस आदमी का नाम रांकी है। रांकी अपने पुलिस ऑफिसर के बिहेवियर के लिए माफ़ी माँगता है, लेकिन ग्रिमर को इन सब बातों में इंटरेस्ट छोड़कर सुख के बारे में जानना था। रांकी के अकॉर्डिंग सुख बिल्कुल सेफ़ है, लेकिन ग्रिमर के अकॉर्डिंग ये सारे लोग क्रिमिनल है। लेकिन रांकी मना करता है कि उसकी कम्युनिटी ने आज तक किसी को भी नहीं मारा है। लेकिन ग्रिमर को आइडिया था कि वो एक ब्लॉन्ड हेयर वाली लड़की वो इसी चेकोस्लोवाकिया पुलिस के अंदर काम किया करती है और वो न जाने कितने लोगों को मार रही है। तो यहाँ पे रांकी साफ़ मना कर देता है कि हाँ, उस लड़की के बारे में मैंने भी सुना है, लेकिन वो हमारे साथ में काम नहीं करती है। अब यहाँ पे रांकी अपनी डील रखना शुरू करता है कि जर्मनी में उसका एक फ्रेंड है और उसे वो ये टेप देना चाहता है। ये सब लोग मिलकर पेट्रोव के पास में भी गए थे, लेकिन पेट्रोव ने कभी भी इस डील को एक्सेप्ट नहीं किया था। ग्रिमर को आइडिया लग गया था कि इस डील के अंदर बहुत सारे पैसे इन्वॉल्व है। रांकी के अकॉर्डिंग इस टेप के बदले में ये लोग सुख को लौटा देंगे, लेकिन ग्रिमर ने कहा कि उसके पास ना तो टेप अवेलेबल है ना ही डेटा अवेलेबल है। वैसे ही वो बहुत खतरनाक टेप थी और अगर वो किसी गलत हाथों में लग गई तो बहुत ज्यादा वायलेंस फैल जाएगा। अब यहाँ पे ग्रिमर खुद ही के बारे में बता देता है कि वो सच में एक बहुत ही बेकार डिस्क है, क्योंकि वो खुद भी 511 किंडरहाइम से बिलोंग करता है। ग्रिमर अपने बारे में सब कुछ बताता है कि जब वो वहाँ था तो लगभग चौदह पंद्रह साल का था, अब उसे तीस साल ज्यादा हो चुके हैं। रांकी के अकॉर्डिंग 1963 के अंदर ग्रिमर को वहीं पे होना चाहिए था। इस वक्त ग्रिमर को इतनी अच्छी तरीके से तो याद नहीं था, लेकिन उसे ये जरूर याद है कि वहाँ पे इस तरीके के एक्सपेरिमेंट चल रहे थे जिससे कि बच्चों की मेमोरीज को पूरी तरीके से इरेज कर दिया गया था। रांके जिसके बाद खुद की पॉकेट से एक पिक्चर निकालता है और अपने भांजे के बारे में पूछता है। रांके उस वक्त भी एक पुलिस ऑफिसर का ही काम किया करता था। रांके की एक बहन थी और उसकी शादी से ही बच्चा हुआ। बॉर्डर क्रॉस करने के चक्कर में उस कपल को गोली मार दी गई और फिर ये बच्चा बिल्कुल भटक गया। रांके ने खुद ने इस बच्चे को किंडरहाइम के अंदर डाला था, लेकिन वहाँ पे ऐसा कोई भी एनवायरमेंट उसे नहीं मिला, यानी कि जैसे कि नॉर्मल एनवायरमेंट होते हैं वैसे। लेकिन ग्रिमर को तो अपने बचपन की कोई भी मेमोरी याद ही नहीं थी। तन्मा को इस बात से बहुत ज्यादा बुरा लगता है कि जो बिहेवियर उसके भांजे के साथ में भी हुआ होगा वो बाकी बच्चों के साथ में भी हुआ होगा, तो आखिर इस तरीके के डेटा को कैसे खरीद सकता है। लेकिन रांकी को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, उसे बस इस वक्त बिजनेस डील करनी थी। सुख के बदले टेप ग्रिमर और तन्मा को यहाँ से भेज दिया जाता है इस एक्सपेक्टेशन से कि ये दोनों हाँ ही करेंगे। इन दोनों को टेंशन हो रही थी कि आखिर अब ये लोग क्या करेंगे, क्या इन लोगों को टेप हैंडओवर कर देनी चाहिए या नहीं कर देनी चाहिए। तभी ग्रिमर जैसे ही दरवाजा खोलता है कार का तो उसमें से एक बटरफ्लाई निकलती है और देखते ही देखते ग्रिमर को काफी सारी पुरानी बातें याद आने लगती है। कह सकते हैं कि एक लाइफ का छोटा सा हिस्सा, एक छोटा सा फ्लैशबैक उसे आने लगता है और वो भागता हुआ अंदर चला जाता है। रांके के लोग उसे पकड़ लेते हैं। तब ग्रिमर चिल्लाने लगता है और बोलने लगता है कि बचपन में उसे कोको बहुत ज्यादा पसंद हुआ करता था। जब ये लोग बीमार हुआ करते थे तो इन लोगों को कोको दिया जाता था। इन लोगों को अपने बारे में ज्यादा याद नहीं रहा करता था, बल्कि इनकी मेमोरीज गायब होने लगी थी। तो ये अपने बारे में सब कुछ अपने दोस्तों को बताया करते थे ताकि एटलीस्ट उनको तो थोड़ी बहुत यादें याद रहे। ग्रिमर बताने लगता है कि उस लड़के को कोको बहुत ज्यादा पसंद था, इंसेक्ट बहुत ज्यादा पसंद थी, ड्रॉइंग बहुत ज्यादा पसंद थी। वो बताता था कि उसका सबसे अच्छा दिन उसके माँ बाप के साथ था जब वो जंगल घूमने गया था। इन सारी बातों से पता चल गया था कि रांके जिस छोटे से बच्चे के बारे में बात कर रहा है, ग्रिमर उसी का दोस्त हुआ करता था। उस बच्चे का नाम अडोल्फ था। रांके कहीं ना कहीं इमोशनल हो गया था कि हो सकता है शायद उसके भांजे के बारे में उसे अभी पता चल जाए। जिसके बाद में हम नीना को देखते हैं, बहुत छोटी सी बचपन की नीना दिखाई गई है और वो सबको कह रही थी वेलकम बैक. तभी यहाँ पे कुछ और फ्लैशबैक्स भी आते हैं, एक ग्लास का टूटना, पुलिस वालों का आना, एक रोज का दिखना, किसी के हाथ पे लगना, एक आदमी जो कि बच्चों को कह रहा है कि इंसान जो भी चाहे वो कर सकता है। ऐसा लग रहा था कि जैसे बच्चों को हिप्नोटाइज करने वाला हो। एक मॉन्स्टर जो कि एक बच्चे को खा रहा है, साथ ही में एक लेडी जो कि बहुत ज्यादा ब्यूटीफुल है और तीन मेंढक। ये तीनों मेंढक एक ही लाइन कहते हैं वेलकम बैक होम. असल के अंदर ये सारी चीजें नीना की थी और ये सब नीना के फ्लैशबैक थे। नीना का कहना था कि वो इस जगह पे पहले भी आई है, वो इस जगह को जानती है, इन तीन मेंढकों को भी जानती है। नीना को ये सारी चीजें आधी आधी जानी हुई लग रही थी। क्यूरियोसिटी के अंदर आके वो उस दरवाजे को खोल देती है। अंदर आने के बाद उसे सीढ़ियां दिखाई देती है और वो भी बहुत जानी पहचानी थी। जिसके बाद में सीन यहाँ ग्रिमर और तेनमा के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। तेनमा उन्हीं कैसेट के बारे में सोच रहा था और ग्रिमर का कहना था कि तुम्हारा तो उसे कोई लेना देना नहीं है। ये दोनों कुछ और बात कर पाते उससे पहले ही रांकी यहाँ पे पहुंच जाता है ग्रिमर से वापस से उसका डिसीजन जानने के लिए। ग्रिमर का डिसीजन ये था कि वो ना तो टेप हैंडओवर करेगा ना ही कोई डेटा देगा। रांकी का कहना था कि क्या तुम्हें सुख से कोई लेना देना नहीं है, अगर हम उसे कुछ भी कर देते हैं तो। जहाँ पे ग्रिमर कहता है कि अगर तुमने सुख को कुछ भी किया तो मैं उस पूरे डेटा और डिस्क को गायब कर दूंगा, डिस्ट्रॉय कर दूंगा, फिर आखिर तुम क्या करोगे। रांकी को ये डील मंजूर नहीं थी, लेकिन ग्रिमर का कहना था कि मैं एक बार तुम्हें उस टेप रिकॉर्डिंग को सुनाना चाहता हूँ।
ये किसी बिजनेस के लिए नहीं है बल्कि तुम्हारे भांजे के लिए है और तुम्हें तो ये सुननी ही चाहिए। यहाँ पे ग्रिमर और रांके आपस में डील कर ही रहे थे क्योंकि ग्रिमर को किसी भी तरीके का डेटा नहीं देना था और रांके को डील करके उस डेटा को लेना था। तो यहाँ पे तेनमा चिल्लाने लगता है कि तुम लोग फालतू की बातें कर रहे हो और न जाने पीछे कितने लोग मर रहे होंगे। इस टेप से ऑलरेडी न जाने कितने लोगों ने एक दूसरे को जान से मार दिया है। इस टेप को पाने वाला और कोई इंसान नहीं है बल्कि वो है जिसने सभी लोगों को जान से मारा है। उसे इस टेप की सबसे ज्यादा जरूरत है। उसका नाम योहान है। रांके तो इस बारे में कुछ जानता ही नहीं था और तेनमा कहता है कि मुझसे फालतू की बातें मत करो। असल के अंदर रांके को सच में कुछ भी नहीं पता था, उसे बस यही पता था कि उसके दोस्त ने मॉन्स्टर की आइडेंटिटी बताई है। और अब यहाँ पे तेनमा योहान के बारे में काफी सारी चीजें डिस्कस करता है। अब यहाँ पे रांके भी जान गया था कि योहान भी इसी शहर के अंदर है ताकि वो अपने पास्ट के बारे में चीजें जान सके। अब यहाँ पे तेनमा का कहना था कि हो सकता है कि वो अपनी मेमोरीज मिटाने आया हो, उन लोगों के साथ में हुआ क्या था, उस फैमिली के साथ में क्या हुआ था। एक घर के अंदर तीन लोग रहा करते थे, एक लेडी और उसके दो बच्चे, उन्हें एकदम से कोई उठा के ले गया। जिसके बाद में सीनिया नीना के ऊपर शिफ्ट हो जाता है जो कि इन्हीं सीढ़ियों के ऊपर कुछ आवाजें सुनने लगती है। डेटर के पूछने पे नीना बताती है कि यहाँ से किसी को ले जाया जा रहा था, जैसे वो मेरा भाई था। दूसरी तरफ यहाँ पे रांके बताता है कि मेरे पास में इस तरह की कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है। अगर किसी को भी किंडरहाइम के बारे में पता था तो वो किसी सीक्रेट पुलिस के एक डिपार्टमेंट में था और हम लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन कभी नहीं आई है। एक ऐसा आदमी जो कि सिर्फ एक लेफ्टिनेंट था लेकिन उसके पास में न जाने कितने लोगों को मारने की पावर्स थी, उसे सब कुछ पता था। एक छोटी सी जॉब होने के बावजूद भी उसके पास एक बंगला हुआ करता था, उसका नाम the man of red rose mansion था। तेनमा का पूछना था क्या वो भी इसके अंदर था। रांके उसका नाम फ्रांस बताता है क्योंकि ये भी नहीं पता है कि ये उसका असली नाम है या फिर पेट नेम है। असल के अंदर पेट नेम वो होता है जो कि एक्स्ट्रा नाम रखा जाता है कभी अगर असली नाम नहीं बताना होता है तो। जिसके बाद में सीन या नीना के ऊपर शिफ्ट हो जाता है जो कि दरवाजे पे खड़े होकर डर रही थी और कह रही थी कि मैं यहीं पे पिक्चर बुक पढ़ा करती थी। उसके सामने एक और दरवाजा था। नीना इसी दरवाजे को खोलती है और अंदर की तरफ देखने लगती है। डेटर को यहाँ पे कुछ नहीं दिखाई देता लेकिन नीना के सामने कई सारे फ्लैशबैक थे। दूसरी तरफ रांके यहाँ पे एक पिक्चर बुक के बारे में बताता है और उसका टाइटल अ नेमलेस मॉन्स्टर था, जिसके बारे में गाइस हमने पहले भी स्टोरी सुन ही ली थी। अब यहाँ पे नीना को याद आने लगता है कि मैं तो खुद इस दरवाजे के अंदर आई थी, तो फिर आखिर मैंने ही मुझे कैसे देखा। नीना को लगने लगता है कि वो खुद को ग्रीट कर रही थी, लेकिन असल के अंदर गाइस वो छोटी बच्ची नीना नहीं बल्कि उसका भाई योहान था जो कि लड़की बन के खड़ा था। बचपन से वो नीना के अंदर ट्रांसफॉर्म हुआ करता था। और इसी कंटिन्यूटी के साथ में गाइस नेक्स्ट एपिसोड यानी कि 48 की शुरुआत होती है। एपिसोड की स्टार्टिंग में हम वही ब्लॉन्ड हेयर वाली लड़की को देखते हैं। अब गाइस ये आना नहीं है ना ही नीना है, ये योहान है जो कि सुख की मॉम से मिलने के लिए आया था। अब यहाँ पे सुख की मॉम की तो वैसे याददाश्त बहुत गायब हुआ करती थी। योहान अपने साथ में फ्लावर्स लेके आया था और उसकी मॉम इनको देख के काफी खुश हो जाती है। अभी तक भी सुख जब नहीं आया था उनकी मॉम के सामने तो उन्हें टेंशन होने लगती है और वो कहती है कि क्या वो स्कूल से आ गया, और फिर उन्हें बाद में वापस याद आता है कि नहीं अब तो वो बहुत ज्यादा बड़ा हो गया है बल्कि डिटेक्टिव बन गया है। योहान बताता है कि आपका बेटा बिल्कुल सेफ है और वो आपसे जल्दी मिलने के लिए आएगा। अब यहाँ पे सुख की जो माँ थी वो योहान को काफी सारी बातें बताने लग जाती है क्योंकि योहान था तो बहुत ज्यादा फ्रेंडली। काफी देर हो जाती है और योहान ने अब तक सुख की माँ से काफी सारी इन्फॉर्मेशन भी ले ली थी, जिसके बदले में सुख की माँ कहती है कि मैंने तो तुम्हें बहुत ज्यादा परेशान कर दिया, इसके बदले में मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा कैसे करूँ। तो यहाँ पे योहान बातों ही बातों के अंदर से जो सुख कैसेट छोड़ के गया था उसके बारे में पूछ लेता है और सुख की माँ भी बता देती है कि ये कैसेट यहाँ पे पड़ी है। जिसके बाद में सीनिया इन तीनों के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। तेनमा, ग्रिमर और रांके। रांके कार के अंदर वेट करता है और इन दोनों को डॉक्यूमेंट और कैसेट लाने के बारे में कहता है, जहाँ पे ग्रिमर पहले कह देता है कि हमारे बीच में कोई डील नहीं हुई है, बस मैंने तुमसे वादा किया कि मैं तुम्हें सुनाऊंगा। अब ये दोनों जाने लगते हैं, जहाँ पे ग्रिमर को अब तेनमा की भी स्टोरी समझ में आने लगती है क्योंकि ग्रिमर ने पहले तेनमा को कहा था कि तुम्हारा से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन अब जब तेनमा दस सालों से भुगत ही रहा है, एक ऐसा केस जिसके अंदर उसका बस नाम लग गया था, क्योंकि ये सारी कहानी योहान से शुरू हुई थी तो वैसे ही वो दस साल से परेशान है। अगर वो डेटा मिल जाएगा तो तेनमा अब जाके प्रूव कर पाएगा कि वो हमेशा से इनोसेंट था। तेनमा को भी पता था कि ग्रिमर भी बेमतलब में फंसा हुआ है और वो भी अपनी बेगुनाही बता पाएगा। ये दोनों जब आए थे तो नर्स बताती है कि सुखी मॉम आज बहुत ज्यादा खुश है, पहले वाली विजिटर भी बहुत प्यारी थी और उन्होंने तो काफी सारा टाइम भी स्पेंड किया। तो ये दोनों पूछते कि क्या यहाँ पे कौन आया? नर्स बताती है एक ब्लॉन्ड हेयर वाली लड़की जो कि बहुत खूबसूरत थी और काफी ज्यादा टाइम स्पेंड किया। इन दोनों के होश उड़ जाते हैं कि और कोई नहीं बल्कि आना है, और आना भी यहाँ पर है या नहीं है इन्हें कुछ आइडिया नहीं था। दोनों भागते हुए जाते हैं सुखी मॉम के पास में। सुखी मॉम कहती है कि मुझे बताया गया था कि तुम आने वाले हो, बड़ी देर से आए तुम दोनों। तेनमा आते उस टेप के बारे में पूछ लेता है। इस वक्त सुखी मॉम इशारा करती है, अच्छा हुआ कि वहाँ पे टेप तो थी। सुखी माँ कहती है कि अब तो मुझे बताओ कि आखिर सुख कैसा है। तेनमा कुछ बोल ही नहीं पाता और सुखी माँ कहती है कि वो जहाँ पर भी है मुझे बस वहाँ पे ले चलो। यहाँ पे कोई आया था जिसने मुझे बहुत सारी बातें करी और मुझे अभी पुराना सब कुछ याद है, मुझे नहीं लगता कि ज्यादा देर तक मैं इसे याद कर पाऊंगी, इसी के कारण मुझे बस सुख को देखने दो। अब तक यहाँ पे रांके भी आ चुका था और सुख की माँ की बातें भी सुन चुका था, इसी के कारण वो सुख की माँ को सुख के पास ले आता है। सुख को जैसे ही होश आता है तो उसके सामने पहले से ग्रिमर खड़ा था और ग्रिमर बताता है कि हमने पुलिस वालों से डील करी है और ये देखो तुमसे मिलने के लिए कौन आया है। सुख की मॉम सुख से बातें करने लगती है कि तुम ठीक नहीं हो, तुम बहुत गंदे बच्चे हो, तुम मुझे कभी भी इन्फॉर्म नहीं करते। अब यहाँ पे सुख की माँ सुख से उसके बचपन से रिलेटेड कुछ मेमोरीज की बातें करने लगती है और फिर कहने लगती है कि भगवान जी मुझसे कुछ भी ले लो लेकिन सुख से रिलेटेड कोई भी मेमोरी मत लो, मैं मेरे बेटे को नहीं भूलना चाहती। अब यहाँ पे ये तीनों लोग वापस से अलग हो जाते हैं और उसी कैसेट को सुनना शुरू करते हैं। वो जो बच्चा था वो बोलने लगता है कि मेरे अंदर का मॉन्स्टर बड़ा होता जा रहा है, क्रंच क्रंच मंच मंच गबल गबल। रांके तो आगे की स्टोरी सुन ही नहीं पाता, लेकिन ग्रिमर और तेनमा दोनों कहते हैं कि नहीं हमें सुनना होगा, आगे की सारी बातें सुननी होगी, उन सारे बच्चों के साथ में एक्सपेरिमेंट हुए हैं और तुम्हें तो सुनना भी चाहिए, तुम्हारे भांजे के साथ में भी यही हुआ होगा। आगे की रिकॉर्डिंग स्टार्ट होती है जहाँ पे छोटा सा योहान बोलता है कि मुझसे सब कुछ ले लो लेकिन आना की मेमोरी गायब मत करो, वही मेरी सबसे ज्यादा चहेती है, वो मेरी बहन है, वो मेरी दुनिया है, उसकी मेमोरीज मेरे लाइफ से गायब मत करना, मैं आना को नहीं भूलना चाहता। यहाँ सब लोग चौंकते जा रहे थे कि आखिर छोटा बच्चा क्या कहना चाह रहा है और एक ही दम से आवाज बदल जाती है जो कि एक यंग लड़के की आवाज थी। वो कहता है कि इससे ज्यादा तुम सुन नहीं सकते हो, बस इतना काफी था। रांके को समझ नहीं आता कि आखिर ये किसकी आवाज है। यहाँ ग्रिमर टेंशन में आ जाता है कि इसका मतलब है कि बाकी की टेप गायब कर दी गई है, बाकी की जितनी की भी रिकॉर्डिंग थी उन सबको डिलीट कर दी गई है, यानी कि सुखी माँ से जो मिलने के लिए सुबह सुबह आया था या आई थी जो भी था उसने इस वॉइस रिकॉर्डिंग को गायब कर दिया है। और तेनमा तो पहचान जाता है कि ये आवाज और किसी की नहीं बल्कि योहान की आवाज है। साथ ही में टेप से भी यही आवाज आती है कि अब मुझे अच्छी तरीके से पता है कि मुझे कहाँ जाना है डॉक्टर तेनमा, यानी कि योहान को पता था कि तेनमा इसे सुनने के लिए जरूर आएगा। जिसके बाद में सीन एक पुलिस स्टेशन के अंदर शिफ्ट हो जाता है जो कि सब मिलके इंस्पेक्टर लुंगी के बारे में बात कर रहे थे कि वो कितना काम करते हैं, इतना काम करते हैं कि उनकी फैमिली उन्हें छोड़ के चली गई। लेकिन इस वक्त तो लुंगे एक वेकेशन पे गए हैं पराग के अंदर, जिसके बाद में सीन लुंगी के ऊपर ही शिफ्ट हो जाता है। लुंगे पराग के अंदर था, वहाँ के रोड वगैरह को देख रहा था, ऐसा लग रहा था कि वो वेकेशन पे है लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। वो एक रेस्टोरेंट के अंदर जाता है और वहाँ का कुछ स्पेशल ऑर्डर करता है, लेकिन जब उसे पता चलता है कि भाई वो तो वेकेशन पे आया है, अपने ऑर्डर को चेंज करा के बियर में कर देता है। ये वेटर लुंगी के लिए यहाँ की लोकल बियर लेकर आता है जो कि बहुत ज्यादा फेमस थी। जिसके बाद में हम चीफ ऑफ पुलिस को देखते हैं जो कि अपने ही पुलिस ऑफिसर्स के ऊपर बुरी तरीके से चिल्ला रहे थे क्योंकि इन ऑफिसर्स के पास में किसी भी तरीके का अच्छा डेटा नहीं था कि आखिर सुख कहाँ गया है, बिल्कुल गायब हो गया है दो लोगों को मारने के बाद में। इन ऑफिसर्स के पास में भी कोई ढंग की इन्फॉर्मेशन नहीं थी क्योंकि जिन लोगों को पता था वो लोग तो मरते जा रहे थे। ये सीनियर ऑफिसर बहुत बुरी तरीके से चिल्लाता है कि कुछ भी करो कोई डेटा ढूंढ के लाओ। बाकी के दोनों जूनियर ऑफिसर यहाँ से जाने लगते हैं, तभी एक असिस्टेंट आता है और बोलता है कि आपसे कोई मिलने के लिए आया है, लेकिन ये ऑफिसर इतना ज्यादा भड़का हुआ था कि मना कर देता है कि मेरा किसी के साथ में अपॉइंटमेंट नहीं है। और तभी लुंगे सीधा एंटर करता है। इस ऑफिसर को पता चलता है कि लुंगे तो अपने वेकेशन पे था, तो फिर आखिर इससे मिलने के लिए क्यों आया है। ये दोनों एक दूसरे को पहले से ही जानते थे, तभी दोनों बैठ के साथ में बातें वगैरह करने लग जाते हैं। अब यहाँ पे नेपाला के पास इतना ज्यादा केस था कि वो लुंगे की वेकेशन से जल रहा था, लेकिन बातों ही बातों में वो कह देता है कि इतने ज्यादा काम के बीच में क्या तुम मेरी थोड़ी मदद कर सकते हो। और लुंगे तो यही चीज जानना चाहता था कि आखिर नेपाला के यहाँ पे केस क्या चल रहा है। उसका कहना था कि यहाँ पे कोई और भी पुलिस ऑफिसर्स है, कोई ऐसी सीक्रेट पुलिस एजेंसी जिसके बारे में हम लोगों को नहीं पता है। एक इंस्पेक्टर जिसका नाम जीवन था वो ही इन सब की कड़ी है। वो जिस इंसान के ऊपर मर्डर इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे उनका नाम पेट्रोव था। और फिर जीवन के बारे में पता चला कि वो सीक्रेट पुलिस ऑफिसर का हिस्सा था। अब यहाँ पे लुंगे आगे की चीजें पूछने लगता है, जहाँ पे नफेला ग्रिमर के बारे में बताता है। ग्रिमर यहाँ का सबसे बड़ा सस्पेक्ट है, लेकिन जो बच्चे ऑर्फनेज सेंटर के अंदर थे उन सब लोगों ने ग्रिमर के ऊपर इल्जाम नहीं लगाया। उन बच्चों ने तो एक लड़की को देखा था और वो लड़की अभी तक पकड़ में भी नहीं आई है। लुंगे जैसे जैसे बात सुनता जा रहा था वैसे वैसे अपनी उंगलियों को चलाता जा रहा था, क्योंकि वो अपने दिमाग में फीड किया करता था ये सब चीजों को। अब यहाँ पे नफेला जो था वो आगे की स्टोरी सुनाता है कि कहानी यहाँ नहीं रुकी थी। उसके बाद में तो तीन ऑफिसर्स को कैंडी देके मार दिया गया। उन सब का सस्पेक्ट एक और ऑफिसर निकला जिसका नाम सुख था। सुख को पकड़ने के लिए जिन दो ऑफिसर्स को भेजा वो दोनों भी मारे गए। जिन तीन ऑफिसर्स को पहले मारा गया था वो विस्की बम बम की गोलियों से मरे थे। अब सुनते ही लुंगी को एकदम से क्लिक हो जाता है कि जो दस ग्यारह साल पुराना केस था ये बिल्कुल सिमिलर वैसा ही लग रहा है और जो सस्पेक्ट है उसने जरूर किसी को नहीं मारा होगा। अब यहाँ पे नेपेला लुंगे से पूछने लगता है कि मैं तो तुम्हारी चीजों से बहुत ज्यादा इंप्रेस हूँ, तुमने जिस तरीके का लेक्चर दिया था, तुमने जिस तरीके की बुक लिखी थी, मैं उससे बहुत ज्यादा इंस्पायर हूँ। अब तुम बताओ अगर तुम सुख होते तो तुम क्या करते। लुंगे यहाँ पे कहता है कि मुझे माफ करना, लेकिन इस वक्त मैं वेकेशन पे हूँ। जहाँ पे ये ऑफिसर कहता है कि हाँ हाँ वो चीज तो मुझे बिल्कुल अच्छे तरीके से पता है कि तुम अपने वेकेशन पे हो, और बताओ तुम आखिर यहाँ पे शहर में क्या कर रहे हो। जहाँ पे लुंगे बताता है कि अभी तो इन दिनों मैं बुक स्टोर में घूम रहा हूँ, एक ऐसी बुक जिसका मुझे ट्रांसलेशन चाहिए और आखिरकार मुझे वो बुक मिल ही गई। ये असल के अंदर एक चेक बुक है, इसकी लैंग्वेज मुझे समझ में नहीं आएगी। अगर तुम्हारे पास में फ्री टाइम हो तो क्या तुम इसे जर्मनी के अंदर ट्रांसलेट कर सकते हो। जहाँ पे नफेला बिना मना करे लुंगे से वो बुक ले लेता है और कहता है कि ये जरूर तुम्हारे बच्चे के लिए या फिर ग्रैंडसन के लिए होगी। और इस वक्त लुंगे उसे किसी भी तरीके का आंसर नहीं करता है और कहता है कि हाँ बिल्कुल ऐसा ही है। ये बुक और कोई नहीं बल्कि वही मॉन्स्टर नेम वाली बुक है जिसका कोई नाम नहीं था। जिसके बाद हम लुंगे को देखते हैं वो सुख के दोस्तों के साथ में बातचीत कर रहा था, लेकिन सुख के दोस्त बहुत ज्यादा श्योर थे कि सुख एक बहुत अच्छा इंसान था, उसने किसी को नहीं मारा था, बल्कि उसकी लाइफ में तो तब से प्रॉब्लम आना शुरू हुई जब से वो लड़की आई थी, वही ब्लॉन्ड हेयर वाली लड़की, उसका नाम आना लिबर्ट था। क्योंकि ये सारी चीजें लुंगे पूछता जा रहा था इन लड़कों से। अब लुंगे जैसे आना का नाम सुनता है तो उसे प्रीवियस काफी सारी चीजें याद आने लगती है, जिसके बाद में लुंगे एक तरीके की लाइब्रेरी या फिर कह सकते हैं कि स्टोर रूम में चला जाता है जहाँ पे काफी सारा डेटा था और वो इस इंसान से एक तरीके का फाइल ढूंढने के लिए कहता है। वो यहाँ पे एक बुक के बारे में बताता है और इस पब्लिकेशन से उसी के डेटा को ढूंढने के लिए कहता है। टेनमा के सामने काफी सारा डेटा था और उसमें से उसे एक बुक मिलती है। खोलने पे उसे काफी सारी पिक्चर्स दिखाई देती है, एक मॉन्स्टर, एक प्रेग्नेंट लेडी, आगे दो बच्चे थे, फिर एक लड़की थी और पेज पलटने पे एक लड़का था। लेकिन सबसे स्ट्रेंज बात ये थी कि दोनों बिल्कुल सेम थे, इसका मतलब था कि वो बच्चे ट्विंस थे।
लुंगे यहाँ पे नफेला को कॉल करता है और लुंगे को पता चलता है कि बुक ट्रांसलेट हो गई है और नफेला लुंगे को बुलाता है मिलने के लिए कि चलो साथ बैठेंगे, बहुत सारी बातें करनी है। बुक के आखिरी पेज की स्टोरी उसी वक्त लुंगे सुनना चाहता था और उसके अंदर लिखा था कि उस मॉन्स्टर को भी एक नाम मिल चुका था, उस मॉन्स्टर का नाम योहान था। कितना अच्छा नाम है ये। लुंगे को अब लगा था कि उसकी वेकेशन सब और ज्यादा लंबी चलेगी क्योंकि वो जिस रेस्टोरेंट के अंदर खड़ा था वहाँ पे वो बियर को कैंसिल करके कॉफी मंगवाता है ताकि वो नफेला से मिलने के लिए जा सके। और इसी के साथ में गाइस ये एपिसोड भी यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड्स में, तब तक के लिए टाटा।